इस कार्यक्रम के पुण्यार्जक हैं श्री सिरेमल श्रीमती तारा देवी पंत की पुण्य स्मृति में doctor Ravindra Kumar Jain, Shrimati doctor Pramila Jain, Shri Ajit Kumar, Shrimati Snehlata, Shri Arvind Kumar, Shrimati Anita, Avneet, Rahul, Rohit, Siddharth, Neha, doctor Parul, doctor Rishabh engineer, Palak, Abhinav engineer, Saurabh Jain engineer, Arish, Mishika Jain, Pant परिवार, भोपाल, मध्य प्रदेश।
हमने उस उत्तम शौच धर्म की पूजा करी। कितना मौका, प्यारा मौका है उत्तम शौच धर्म। हम धन्यवाद, आभार, लाख लाख अरबों खरबों नमोस्तु, है ना, million times, billion times, billion times, rest infinite times, उन सारे आचार्य के पवित्र तीर्थंकर परमात्मा के चरणों में नमोस्तु, जिन्हें शौच धर्म के इस पवित्र त्यौहार को हमारे जीवन में प्रकट करने के लिए इन पवित्र पूजाओं का, इन मंदिरों का, इन मूर्तियों का सहारा हमें प्रदान किया। वही पंचास्तिकाय, जिस पंचास्तिकाय के अंदर आचार्य कुंद कुंद देव स्वामी उस पंच परमा, उस पंचास्तिकाय के अंदर लिखते हैं, आत्मा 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 आत्मा, ऐसी आत्मा वैसी आत्मा का ऐसे ध्यान करो, आत्मा को वैसे पवित्र निर्मल बनाओ। और मतलब कहीं कोई अरहंत की, किसी आचार्य की, किसी उपाध्याय की, किसी मुनि की, किसी जनवाणी की, बाहर के किसी अवलंबन की, किसी सहारे की जरूरत नहीं है। लेकिन वही कुंद कुंद आचार्य जब उस ग्रंथ की समाप्ति करते, ग्रंथ को खत्म करते हैं, तो फिर लिखते हैं, जो इस पंचास्तिकाय की भक्ति करेगा वो संसार से तिर जाएगा। तो भक्ति दुर्गति का नाश करने वाली होती है। भक्ति आपको वो उपलब्धि दे देती, वो सुख सुविधा दे देती है जो कभी सपने में आपने कल्पना न करी थी। भुक्ति मुक्ति दातार चौबीसों दिन राजवर, तुई कल्प वृक्षम तुई कामधेनुम तुई देवी चिंतामणि नागेनम। भगवान के भक्त को सारी सुख संपत्ति, सारी दौलत, सारी शोहरत उमड़ घुमड़ के चरणों में आती रहती, बिना मांगे उसकी हर इच्छा पूरी होती है। ध्यान नीचे दुबे लब्बे, संसार के भोग को पाना, संसार की दौलत को, शोहरत को पाना भगवान के भक्त के लिए चुटकी का खेल होता, चुटकी का खेल। लेकिन कई बार ऐसा भी होता है चुटकी बजा ही नहीं पाती है, कितनी जोर से ताकत लगाओ तो वो चुटकी काम ही नहीं करती। चुटकी काम क्यों नहीं करती है?
कि भीतर लोभ का राक्षस भीतर बैठा हुआ है, और जब तक लोभ का राक्षस भीतर बैठा हुआ होता है, शौच धर्म पवित्रता नहीं पैदा हो पाती है। चाहे मन बुद्धि की पवित्रता हो, चाहे विचारों की पवित्रता हो, चाहे समाज की रीति नीति में और कुल परंपरा के सदाचार के नियमों को पालन करने के लिए उस तरह के विचार हो, नहीं आ पाते दिमाग के भीतर। और यहाँ पर जब हमने इस दस लक्षण के विधान को हमने पढ़ा, जब डिटेल में पढ़ा, जब डिटेल में पूजा करी, तो फिर ऐसा लिखते हैं कि देवगति के सुखों की इच्छा नहीं करता है व्यक्ति, उसका लोभ ही नहीं होता है। उन सुखों को पाने के लिए वो कुछ करने कुछ भी ऊट पटांग नहीं कर गुजरता है। चक्रवर्ती जैसे पद को पाने की, नारायण जैसे महान पद को पाने की इच्छा नहीं करता है। इन पांच इंद्रियों के भोगों को पाने की इच्छा नहीं करता है। और तो और इस शरीर से सुख पाने की इच्छा नहीं करता है, मन का सुख पाने की इच्छा नहीं करता है। क्या उसके परिवार के जो मेंबर होते हैं, सदस्य होते हैं, बड़ी सुंदर पत्नी, अप्सरा जैसी पत्नी, उससे भोग पाने की, उससे सुख पाने की इच्छा उसके मन के भीतर नहीं होती है। ऐसा नहीं वो नपुंसक होता है, पौरुष उसके भीतर होता है, उसके बावजूद भी कुछ क्षणों के लिए, कुछ दिनों के लिए, कुछ घंटों के लिए नियम पूर्वक वो त्याग का संकल्प करके बैठा होता है। वो कभी ऐसा भी होता है भक्ति में इतना मन डूबता है, इतना मन डूबता कि बिना त्याग किए त्याग हो जाया करता है। मुझे याद, मैंने कहीं पढ़ा था एडिसन के बारे में, हजार हजार आविष्कार जिस वैज्ञानिक ने किए, जितने आविष्कार उस वैज्ञानिक ने किए, उतने विज्ञान के आविष्कार आज तक इस धरती पर कहीं कोई वैज्ञानिक सोच भी नहीं पाया। इतने सारे आविष्कार उस महान वैज्ञानिक ने किए। और कैसे किए? एक फार्मूला, रहस्य के राज आपके सामने बताना चाहूंगा मैं। वो जब विज्ञान के प्रयोग करता था, जब नए नए आविष्कार करता था, तो इतना डूब जाता था, इतना खो जाता था, उसे कुछ मालूम नहीं पड़ता था कहां पर क्या हो रहा है, क्या नहीं हो रहा है। नौकर भोजन रख जाता था, नौकर को समझा रखा था कि तू भोजन ला के रख दे, तेरा फर्ज है, कुछ गलत नहीं उसके अंदर, लेकिन तू मुझे बोलना नहीं कि भोजन कर लो, तू मुझे बोलना नहीं कि भोजन कर लो, मैं विज्ञान के प्रयोग के अंदर घुसा हुआ हूं, मेरा दिमाग लगा हुआ है, इतनी एकाग्रता मेरी बन गई है, जैसे समाधि जैसी स्थिति मेरी हो गई है। और तूने एक शब्द भी बोला, जरा सी तूने आहट करी कि भोजन है, गर्म है, ठंडा हो जाएगा, खा लो, जल्दी करो, कुछ नहीं बोलना मुझे, चुपचाप रख के चले जाया कर। उसने भोजन चुपचाप रखता था, चले जाता था। एक दिन कोई विज्ञान के किसी आविष्कार के अंदर बहुत दिलो जान से, दिल दिमाग से जुड़ा हुआ था, उसके अंदर घुसा हुआ था, और नौकर आया, भोजन रखा, भोजन रख के चले गया। थोड़ी देर बाद एक दोस्त आया, उसे सारी कहानी मालूम थी, उसे चुपचाप आया, चुपचाप बैठ गया, चुपचाप उस भोजन के ऊपर की प्लेट को, थाली को हटाया, चुपचाप सारा भोजन खुद खा गया वो दोस्त, और वापस उस थाली को उल्टा करके ढक करके रख दिया। और जब प्रयोग पूरा हुआ, कुछ घंटों बाद जब प्रयोग पूरा हुआ, तो वैज्ञानिक बोले, अरे यार तुम कितनी देर से बैठे हो, मैंने ध्यान ही नहीं दिया। उसने फिर पड़ोस में देखा वो थाली खाली रखी हुई थी जैसे भोजन था। तो वैज्ञानिक बोलता है, एडिसन बोलता है, बोले यार सॉरी यार, माफ करना, तो थोड़ी देर पहले आता तो अपन दोनों बैठ के पूरा भोजन कर लेते, तो सारा भोजन मैं खा गया, तेरे लिए कुछ मैं छोड़ा ही नहीं, मुझे नहीं मालूम कि तू आएगा, तेरे लिए कुछ बचाया ही नहीं मैंने। उस खाली थाली को देख करके उसे लगा कि मैं भोजन खा गया, पेट की भूख उसे नहीं मालूम पड़ रही थी। इसका नाम होता है शौच धर्म। जब मन डूबता है श्रद्धा भक्ति में, जब डूबता है मन जनवाणी में, जब मुंदरात के चरणों में दिल का तार तार रोया रोया रोम रोम जब समर्पित जब हो जाता है, तो उस मौके पर मैंने रोटी खाई कि नहीं खाई, मैंने पानी पिया कि नहीं पिया, मैंने दुकान खोली कि नहीं खोली, कौन से बीबी और कैसे बच्चे और कहाँ का घर परिवार संसार सब सब दिमाग से निकल जाता है। और वो जो क्षण होते हैं उन क्षणों को उत्तम शौच धर्म कहते हैं। उन क्षणों में जितनी पवित्रता मन की पैदा होती है, उन क्षणों में ये आत्मा ये मन जितनी ऊंचाई पर उठता है उतना कभी और नहीं उठ पाता है। आज हम सौभाग्यशाली किस्मत वाले हैं कि हमें तीन लोक के नाथ के दरबार में आकर के सामूहिक रूप से, कैसे सामूहिक रूप से हमें समूह का हिस्सा बन करके यहाँ बैठने का आने का सौभाग्य मिला है। कई लोग इकल मुंडे होते हैं, इकल खोरे होते हैं, उनको दूसरा पसंद ही नहीं आता है। मुझे ऐसी पूजा करनी, ढंग से करनी, इतनी पूजा करनी है, पत्नी तैयार नहीं है उतनी पूजा करने के लिए, उस ढंग से पूजा करने के लिए। तो भाई साहब वो उस कोने में, वो उस कोने में बैठा हुआ है, वो उस वेदी पर, वो उस वेदी में, वो इस फ्लोर पर, वो उस फ्लोर पर, वो इस समय और वो किसी दूसरे समय पूजा हो रही है। जब एक साथ मिल करके बैठ करके जब पूजा करते, मंत्रों का पठन पाठन करते, जब स्वाहा की दुनिया निकलती है, तो यकीन मानिए आपके सामूहिक प्रयास से इतने सारे कर्म कटते हैं, इतने सारे बंधन टूट जाते, कर्मों के, दुखों के, मुसीबत के, विघ्नों के, बाधाओं के, संकट की बदली इस ढंग से हट जाती, छट जाती है कि बड़ा भयंकर काले काले बादल थे दुखों के, मुसीबत की, एक कदम तक चल नहीं पाते थे, इतना गुप्त और घोर अंधेरा छा गया था। लेकिन जैसे ही सामूहिक पुण्य कर्म होता है, दुख के बादल कट जाते, हट जाते, छट जाते हैं और सुखों की बरसात होने लग जाती है, आनंद का झरना बहने लग जाया करता है। और जन्म जन्मों की सूखी आत्मा, जन्म जन्मों की प्यासी आत्मा जब इस भक्ति के, शौच धर्म के, इस पवित्रता के उस अमृत को जब पीती है, इतनी तृप्ति होती इस आत्मा को, इतनी तृप्ति होती है कि जन्मों जन्मों में जो तृप्ति न हुई वो तृप्ति मात्र एक सेकंड के लिए देव के चरणों में, गुरु के चरणों में, मेरे सास के चरणों में बैठने पर मिल जाया करती है। आज हम किस्मत वाले हैं, सौभाग्यशाली हैं। मैं बार बार कहता हूं, अब बार बार मन में दोहराइए, मैं किस्मत वाला हूं, मैं सौभाग्यशाली हूं, मैं किस्मत वाला हूं, मैं सौभाग्यशाली हूं। क्यों? मुझे धर्म की पवित्र परंपराएं मुझे प्राप्त हुई है, इतना प्यारा समाज मुझे मिला है, मुझे भगवान के चरणों का स्पर्श मुझे प्राप्त होता है। मुंदराजों के मुख से निकली उस मुखचंद्र ते अमृत झरे, उस अमृत झरने वाली इस पवित्र जिनवाणी जनगंगा को मुंदराजों के मुख से सुनने का मुझे सौभाग्य, ऐसा सुनहरा अवसर मुझे अपने जीवन के अंदर प्राप्त हुआ करता है। परमात्मा हर जन्म में तेरा दरबार मुझे मिले। जिन्हें भक्ति जिन्हें भक्ति जिन्हें भक्ति दिने दिने, सदा मेस्तु सदा मेस्तु सदा मेस्तु, भवे भवे भव भव में भगवान ये कर्म काटने वाली ये विद्या मुझे प्राप्त होती रहे। गरीबी काटने के लिए, बीमारी काटने के लिए अमुक तमुक लोग हैं, अमुक तमुक उपाय और विधियां इस दुनिया के अंदर अपनाई जाती है, लेकिन कर्म काटने की विद्या, वो शैली, वो कीमिया, वो अल्केमी मात्र मात्र जिनराज के दरबार में ही मिला करती है। और मुंदराज वो अल्केमिस्ट होते हैं, वो कीमियागार होते हैं जो मट्टी से सोना बनाने की विद्या आपको सिखाया करते हैं। ये शरीर क्या है बताइए? मिट्टी, मिट्टी, मिट्टी का तन मिट्टी में मिल जाने वाला है, लेकिन कभी कभार ऐसा बल्ब दिमाग का जल जाता है कि इस मिट्टी के तन के अंदर उस आत्मा की ज्योति पर नजर चले जाती है। और जब आत्मा की ज्योति पर नजर चले जाती है तो फिर मन में भावना पैदा होती है, ज्योति इसी तरह से जलती रहे सदियों सदियों तक, जन्मों जन्मों तक, अनंतों काल तक इस आत्मा की ज्योत का होश का दिया जलता रहे और पूरी दुनिया रोशन होती रहे और पूरी दुनिया को सुख और शांति और प्रसन्नता और खुशी का वरदान मिलता रहे मेरे माध्यम से, मेरे द्वारा। पर शुरुआत चैरिटी बिगिंस फ्रॉम होम, शुरुआत अपने आप से होती है। जब आप रिश्तेदारों से, परिवार के लोगों से सुख पाने की इच्छा खत्म हो जाती है, सुख पाने का लोभ और लालच जब छूट जाता है, जो क्लिंगिंग माइंड जो होता है, जो चीज़ों को पकड़ लेता है, जब दिमाग की दिल की पकड़ जब ढीली हो जाती है, जहाँ जो चीज़ें हो रही होती है, जहाँ जो घटना घट रही होती है, उन घटनाओं को उसी रूप में स्वीकार करने का मन जब हो जाता है, हम उस ट्रैक पर हम जाते हैं, हम उस जोन में हम जाते हैं कि जहाँ पर जाकर के चीज़ें सहज रूप से होते चले जाती हैं, हमें ताकत नहीं लगानी पड़ती है, हमें बहुत सारी मगजमारी, कबड्डी और कुश्ती नहीं करनी पड़ती है, बहुत कठोर घनघोर भयंकर परिश्रम नहीं करना पड़ता है, चीज़ें अपने आप होने लग जाती है। उसका नाम होता है लोभ से छुटकारा, या यूं कहें सोच के दामन में ये जीव रूपी बच्चा अपना सिर छुपा लेता है। उन पवित्रताओं के, उन निर्मलताओं के उस स्वाद को ये जीव चखना शुरू कर देती है और वहीं से धर्म की पहली सीढ़ी की शुरुआत हो जाया करती है। फिर से कहूंगा मैं, ये मेरी उंगली यहां पर रखी हुई है, मैं इस उंगली को यहां इतनी दूर लाना चाहता हूं, ये लेके आ गया मैं इस उंगली को यहां पर लेकर के आ गया। मेरी इच्छा तो थी नहीं कि ये वाली उंगली आ गया, ये अंगूठा आ गया, ये पंजा आ गया है, लेकिन चूंकि पुरुष जुड़ा हुआ है, मेरी इच्छा थी सिर्फ इस एक उंगली को आगे लाने की, लेकिन एक उंगली आगे आई तो जितना कुछ जुड़ा हुआ था वो सारा हाथ, पूरा पंजा आगे आ गया। मात्र एक उंगली आगे लाने की इच्छा थी, लेकिन हर एक उंगली पूरा हाथ मैं आगे लेकर के आ गया। ऐसे ही वो धर्मात्मा जीव जो धर्म के क्षेत्रों में आते, धर्म सभाओं में जो आते हैं और किसी एक क्षेत्र में आगे बढ़ जाते हैं, तो पूजा में या अभिषेक में, मुनियों के आहार दान में, वैयावृत्ति में, प्रवचन में, कहीं एक क्षेत्र में वो आगे बढ़ जाते हैं तो उनका चौमुखी विकास और चौमुखी उन्नति उनकी होने लगती है, क्योंकि जीवन का हर एक क्षेत्र जुड़ा हुआ होता है। जो लोग किसी वजह से पीछे हट जाते हैं, वो जो लोग किसी वजह से कहीं किसी क्रिया से पीछे हट जाते हैं, दूर हो जाते हैं, चढ़ जाते हैं, रास्ता छोड़ देते, रास्ता बदल लेते, समय बदल लेते हैं, तो ऐसे अभाव के दुर्भाग्य पर मुझे रोना आता है, मुझे बड़ी दया पैदा होती है। परमात्मा कुछ ऐसी बुद्धि मिले, कुछ ऐसा विवेक मिले कि हम धर्म के क्षेत्र के अंदर हम आगे बढ़ते चले जाएं। कई बार आपने देखा होगा, एक इंसान ने दुकान खोली, दुकान अच्छी चलने लगी, फिर दूसरी दुकान खोली, फिर तीसरी दुकान खोली, फिर चौथी दुकान खोली, फिर फ्रेंचाइजीज देना शुरू करी और मालूम पड़ता है वो एमएनसी बन गई। दुनिया भर के ढेर सारे देशों के अंदर उस दुकान की, शोरूम की, उस शॉप की क्या ढेर सारी ब्रांचेस, सिस्टम कंसर्न खुलते चले गए, खुलते चले गए, खुलते। ऐसा कैसे होता बताइए? एक छोटा सा दुकानदार इतनी सारी chain of hotels, chain of hospitals, chain of schools, ऐसी बड़ी चेन पूरे दुनिया के अंदर जाल नेटवर्क फैल जाता है। कैसे फैल जाता है? यहां से ऐसे भक्ति से, जब भक्ति के एक क्षेत्र का टेस्ट आना शुरू होता है, जब भक्ति की एक विधा का, एक रंग का, एक टेक्सचर का जब उसके हृदय से स्पर्श होता है, जब भक्ति का एक संगीत, जब भक्ति रूपी वाद्य यंत्र का एक तार का संगीत उसके कानों में उतर करके दिल तक पहुंचता है, तो फिर सोचता है इस तार में इतना संगीत है, दूसरे तार में क्या है, तीसरे तार में क्या है, इंस्ट्रूमेंट में ऐसा संगीत है तो दूसरा इंस्ट्रूमेंट क्या, तीसरा इंस्ट्रूमेंट क्या, और चौथा और पांचवा छठा इंस्ट्रूमेंट क्या, वो होना चाहिए आपके जीवन में। अगर रस आएगा मंदिर के अंदर, भगवान के अंदर, जनवाणी के अंदर रस आना अगर शुरू हो जाएगा तो उस रस का ये फल मिलने वाला है। आप धर्म के सारे क्षेत्रों में, सारी विधाओं के अंदर आप घर करना शुरू कर देंगे। फिर बिजनेस में आपके पैर पसरने लगेंगे, जीवन का हर एक क्षेत्र सज उठेगा, संवर उठेगा, नहा उठेगा। उस पवित्र रोशनी में उन्नति होनी चाहिए, प्रगति होनी चाहिए, प्रयास होना चाहिए। प्रयास ऐसा ना हो, कैसा प्रयास ना हो? माँ बोलती है, सुनते हो जी, अपना बेटा बड़ी उन्नति कर रहा है, अपना बेटा बड़ी उन्नति कर रहा है। बोले क्या उन्नति कर रहा है? बोले पहले तो उसको जिले की पुलिस ढूंढती थी, पहले तो जिले की पुलिस ढूंढती थी, अब तो 10-15 जिलों की पुलिस को ढूंढने लगी है। पहले उसके सिर पर 1000 रुपए का इनाम था, अब तो उसके सिर पर लाख रुपए का इनाम हो गया। उन्नति तो हुई, पर उन्नति कैसी वाली उन्नति हुई? समाज को नष्ट भ्रष्ट करने वाली उन्नति हुई, परिवार की परंपरा और मर्यादाओं को खत्म करने वाली ये उन्नति हो गई। ऐसा नहीं होना चाहिए। इस पर्युषण पर्व के 10 लक्षण के, इस चौक भोपाल के पवित्र चातुर्मास के दौरान आपको सिर्फ एक चीज सीखनी है। चौमासे तो और भी हुए थे और होते रहेंगे, सिर्फ एक चीज सीखनी है, जो कुछ मैंने पढ़ा है इस माँ जनवाणी के अंदर, वो कैसे मैं उतार पाऊँ, मैं कैसे उतार पाऊँ, मैं कैसे इन शब्दों को अपने भीतर दिल के भीतर उतारूँ, कैसे इन शब्दों को दिल के भीतर उतारूँ, मैं ऐसा क्या करूँ, मैं ऐसा क्या करूँ मैं कि शब्द मेरे जीवन का हिस्सा बने, ये शब्द सिर्फ दिमाग का हिस्सा ना बन जाए, ये शब्द सिर्फ खोपड़ी की खुजलाहट ना बन जाए, ये जो शब्द मैंने सुने हैं, पढ़े हैं, बोले हैं, ये शब्द मेरी जीभ की खुजली बन के न रह जाएं, ये शब्द सिर्फ मनोरंजन का साधन न बन जाए, ये शब्द सिर्फ ज्ञान बघारने का साधन न बन जाए, ये शब्द सिर्फ प्रदर्शन करके औरों से सम्मान पाने का टूल न बन जाए।
इस कार्यक्रम के पुण्यार्जक हैं श्री सिरेमल, श्रीमती तारा देवी पंत की पुण्य स्मृति में doctor Ravindra Kumar Jain, Shrimati doctor Pramila Jain, Shri Ajit Kumar, Shrimati Snehlata, Shri Arvind Kumar, Shrimati Anita, Avneet, Rahul, Rohit, Siddharth, Neha, doctor Parul, doctor Rishabh engineer, Palak, Abhinav engineer, Saurabh Jain engineer, Arish, Mishika Jain, Pant परिवार, भोपाल, मध्य प्रदेश।